Hello friends, welcome back to the channel. आप देख रहे हैं Vj's Wonderlife का एक और नया ब्लॉग। तो भाई पूजा ख़त्म हो गया है, I know, लेकिन मेरे व्यूअर्स को मैं अपने ब्लॉग के थ्रू कोलकाता का और मेरे आसपास घर के आसपास जो पूजा होता है वो दिखाना चाहती थी। तो या here is the blog. So start करते हैं। लास्ट ईयर आईटीआई कल्याणी आईटीआई में जो वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया था जिस पंडाल ने, उसी जगह पे ये वाला पंडाल बनाया है। बहुत ही भीड़ था इस साल भी, इसने रिकॉर्ड तोड़ एकदम, मतलब क्या बताऊँ, इतने व्यूअर्स आए हैं इसको देखने के लिए दूर दूर से। बहुत मुश्किल से मुझे अंदर जाने को मिला। देखिए कितना रश है अंदर जाने में, मतलब जान निकल जा रही थी मेरी, इतना मुश्किल हुआ, इसलिए मैं वीडियो वैसे कर नहीं पाई। बाहर से ही देखिए कितना क्राउडेड है। आज के ब्लॉग में ना ज़्यादा बकबक नहीं करते हैं, आपको मैं शांतिपूर्वक सारा जो पैंडल हॉपिंग हमने किया है, टोटल जो पूजा के कुछ दिन मेरा जो दिन गया है, मैं वो सब छोटे-छोटे वीडियोस होंगे वो सब शेयर करूँगी। तो देखिए अंदर जाते ही मुझे कैमरा बंद कर देना पड़ा। और ये था बाहर निकलने के बाद हालत, पूरा ऐसा लग रहा था ना कि एक कोई लड़ाई जीत के हम लोग निकले हैं, मतलब लड़ाई करके हमने माँ के दर्शन किए हैं एक्चुअली। तो कल्याणी आईटीआई का देखने के बाद ना हम सीधा चले गए कल्याणी सेंट्रल पार्क में। और यहाँ पर ना आप सच्ची में दुर्गा जो मूर्ति है ना, माँ की मूर्ति है, इसको देख के ना मंत्रमुग्ध हो जाएंगे। बेसिकली कोलकाता का अगर मैं बात करूँ तो दो टाइप के पैंडल बनाए जाते हैं व्यूअर्स का पसंद को ध्यान में रखते हुए। कुछ व्यूअर्स होते हैं जो लोग दिन के उजाले में पंडाल देखना पसंद करते हैं, कुछ लोग होते हैं रात को पसंद करते हैं। तो अगेन ये एक पंडाल था जिसका मुझे लगा कि दिन में शायद लोग ज़्यादा अच्छा लगेगा। वेल, मैं कुछ इतना ही पंडाल का मैं वीडियो शेयर कर रही हूँ जो मुझे बहुत ज़्यादा बेस्ट लगे, आप लोग के साथ शेयर करने को मन किया, मतलब नहीं करके मैं रह नहीं पाई एक्चुअली। वैसे तो बहुत जगह मैं घूमी, लेकिन कुछ ऐसे पंडाल थे जिनका मैं आपके साथ शेयर करना चाहती थी। इसका ये भी कल्याणी में ही है एक्चुअली, मेरे घर के पास, मैं, मैंने जहाँ फ्लैट लिया है उसके बिल्कुल पास ही है ये वाला एरिया। तो यहाँ का भी मूर्ति और बाहर का पंडाल इतना एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी था ना, मैं क्या बताऊँ। वैसे इस टाइप का पंडाल ना मुझे ज़्यादा पसंद है जहाँ पर ना लाइन नहीं लगाना पड़े। कल्याणी आईटीआई में ना मैं वीआईपी लाइन में खड़ी थी, आप लोग को पहला वाला जो वीडियो था उसको आप अगर देखेंगे तो पता चलेगा, वो वीआईपी लाइन में ही इतना देर तक मुझे खड़े रह के माँ के दर्शन के लिए वेट करना पड़ा। सो एक्चुअली कुछ मेरे स्पेशल फ्रेंड लोग का रिक्वेस्ट था कि कल्याणी एंड कांचरापाड़ा के पंडाल दिखाने का। वेल, कांचरापाड़ा मैं इस बार जा नहीं पाई, तो कल्याणी का ही मैं पंडाल दिखा रही हूँ आप सबको। आज के ब्लॉग में ना I promise इससे ज़्यादा बकबक नहीं होगा, मैं आपको छोड़ देती हूँ दुर्गा माँ और ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल पंडाल के साथ।
I wish मेरे सभी दोस्तों की मनोकामना माँ दुर्गा इस साल और आने वाले सालों तक पूरा करते रहे। जो भी फ्रेंड्स आज पहली बार चैनल विजिट कर रहे हैं, I would like to request please consider to subscribe this channel because it's totally free. आप मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हैं और ब्लॉग कैसा लगा ये लाइक एंड कमेंट करके बताना भी ना भूलें। एंड ये वाला दुर्गा पूजा मेरे खुद के पीशी के घर यानी कि बुआ के घर का है, जहां हम लोग दर्शन के लिए गए थे। और देखिए समायरा ढाक बजाने को एंजॉय कर रही है। बस देखते ही देखते वो दिन भी आ गया जिसका इंतज़ार हमें बिल्कुल नहीं होता है, यानी कि विजयदशमी का दिन, माँ की विदाई वाला दिन। तो देखिए मतलब दुर्गा पूजा के टाइम ना हम बंगाली घर में ना रहे, अपनों के बीच ना रहे तो बहुत ही दुख होता है। सबके साथ इतने दिनों बाद मिलने के बाद बहुत अच्छा लगता है। देखिए सासू मॉम के साथ इतने दिनों बाद आपने मेरे ब्लॉग में देखा होगा उनको। वेल, सबके साथ दुर्गा पूजा एंजॉय करने का जो होता है ना वो अलग ही होता है। मेरी मम्मी को जब पता चला था मैं नहीं आ रही हूँ पापा के साथ तो वो तो रोना ही स्टार्ट कर दी थी, लेकिन लकीली कैसे भी करके बोलते हैं ना माँ का बुलावा आ ही गया और मैं लास्ट के कुछ दिन ही सही लेकिन माँ के दर्शन के लिए आ पाई कोलकाता, यही सबसे बड़ी बात थी मेरे लिए। सो, अभी जो है ना मेरी सासू मॉम को मैं थोड़ा हेल्प कर रही हूँ सो that वो सबसे पहले माँ का जो वरण है वो कर दे। जो हम लोग के इधर बोरन बोलते हैं, बेसिकली विदाई के टाइम जो आरती की जाती है ना बंगाली में उसको बोरन बोलते हैं। तो वही सब चल रहा है अभी। और इस चीज़ को समारा भी पहले बहुत छोटी थी, वो समझ नहीं पाती थी, लेकिन इस बार वो भी बहुत एक्साइटेड है। वो मुझे कंटिन्यूसली पूछ रही है कि भगवान को मैं भी मिठाई खिलाऊंगी, मैं भी सिंदूर लगाऊंगी, मतलब इन सब चीज़ को लेके ना वो भी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड रहती है। छोटे बच्चों को अगर हम ही हमारे कल्चर से इंट्रोड्यूस नहीं कराएंगे तो और कौन कराएगा। वेल, यहाँ पर एक एक करके हमने सबने वरुण किया, सासू माँ के बाद मेरी मम्मी ने किया, अब वक्त आता है मेरा। और बहुत ही इमोशनल टाइम होता है फ्रेंड्स, बहुत ही इमोशनल। बहुत सारे लोग तो रो भी देते हैं, जो भी पुजारी पाँच दिन तक माँ की पूजा करते हैं वो लोग तो फूट फूट के रोते हैं विदाई वाले दिन।
आज का विजयदशमी वाला लुक आप सबको कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताना। बहुत दिनों बाद आप लोग को देखने को मिल रहा होगा कि विजया दी थोड़ा सा रेडी हुई है। वेल, बंगाली साज में मैं सजी हूँ, बहुत ही मुश्किल से रेडी हो पाई हूँ क्योंकि तबीयत भी थोड़ी सी ना ख़राब हो रही है। अभी मौसम चेंज हो रहा है ना, आगरा में थोड़ी सर्दी थी, अभी हमारे यहाँ ना थोड़ी गर्मी गर्मी सी है। और एक एक करके ना माँ के साथ साथ माँ के सभी बच्चों को हम लोग ऐसे करके वॉर्न करते हैं। कार्तिक ठाकुर, गणेश भगवान, कौला माँ जो भी है उन लोग को ऐसे करके वॉर्न किया जाता है। और फाइनल इसके बाद आता है ना मेरा फेवरेट, जो कि बोलते हैं सिंदूर खेला। मेरा फेवरेट है ये। दुर्गा पूजा में धुनुची डांस इस बार मैं कर नहीं पाई, मुझे बहुत मन था आप लोग के साथ वो चीज़ शेयर करने का, लेकिन वो कर नहीं पाई। नेक्स्ट टाइम ज़रूर करूँगी। तो देखिए यहाँ पर सासू माँ, मैं, मम्मी, मेरी मम्मी और आसपास में जो भी पड़ोसी आंटी लोग थी, दीदी लोग, भाभी लोग, सब लोग एक दूसरे को सिंदूर लगा रहे हैं। यही हमारा कल्चर है, बंगाली कल्चर में बहुत ज़्यादा इंजॉय किया जाता है इस चीज़ को। और इस चीज़ की ना एक बात है, मैरिड वुमन ही इस चीज़ को एंजॉय कर सकती है, अनमैरिड लोग बस थोड़ा सा टीका वगैरह लगाते हैं। समायरा अपने मामू के साथ, मामू के गोद में ही पूरा पूजा घूमी है बोलने से। वेल, बहुत सारे लोग ये सोचते होंगे कि बंगाल में विजयदशमी के बाद भी मूर्तियाँ कैसे रह जाती है पंडाल में, क्यों विसर्जित नहीं होती है। एक्चुअली इस पर्टिकुलर चीज़ के बारे में ज़्यादा बात नहीं होता है, तो यहाँ पर आज मैं क्लियर कर देती हूँ सभी फ्रेंड्स को। यहाँ पर ना जहाँ पर बड़ी बड़ी मूर्ति रखते हैं, ऑब्वियसली उसका पूजा करना बहुत मुश्किल होता होगा पंडित के लिए, क्योंकि वो बहुत ही हाइटेड होता है। तो इस चीज़ को शॉर्ट आउट करने के लिए ना भगवान के बिल्कुल नीचे ना छोटी सी मूर्ति, भगवान की मूर्ति रखी जाती है, जिसकी पूजा की जाती है और जिसको विजयदशमी के बाद ही या उसी टाइम विसर्जित कर दिया जाता है। और बड़ी मूर्तियों को ना रख दिया जाता है। जो भी ऐसे लोग होते हैं ना कि जिनको भीड़ नहीं पसंद होता है, क्राउड वाले टाइम जाना पसंद नहीं होता है, लेकिन हाँ वो भी पूजा में थोड़ा घूमना चाहते हैं, पंडाल देखना चाहते हैं, तो उन लोग के लिए ना ये पर्टिकुलरली रखा जाता है, इस चीज़ की सुविधा की जाती है कि पूजा के बाद भी काफ़ी दिनों तक आप पंडाल दर्शन कर सकते हैं। एंड इसी स्पेशल चीज़ के बदौलत आप मेरे ब्लॉग के थ्रू कोलकाता का पंडाल और पूजा दर्शन कर पा रहे हैं।
आज के ब्लॉग में ना मैंने कोशिश किया है कि पूजा के कुछ दिन और मेरे घर में होने वाले लक्ष्मी जी की पूजा को भी मैं कवर कर पाऊँ। तो ये मेरे घर का लक्ष्मी माता का पूजा है। मैं इस मूर्ति को लेकर आई हूँ, माँ को लेकर आई हूँ और ये सजावट भी मैंने अपने हाथों से किया है। पर्टिकुलरली बंगाल में हम लक्ष्मी जी की पूजा दिवाली में नहीं बल्कि दुर्गा पूजा के कुछ दिन बाद ही कर लेते हैं। वेल, जब भी मैं क्वार्टर में रहती हूँ तो क्वार्टर के आसपास पड़ोसी लोग लक्ष्मी गणेश दोनों की पूजा करते हैं और हमारे बंगाल में लक्ष्मी जी की पूजा कुछ इसी टाइम पे होता है। एंड सिमिलरली जैसे सबके घर में दिवाली के दिन गणेश और लक्ष्मी जी की पूजा होती है, बंगाल में ही हर घर में लक्ष्मी जी की पूजा दुर्गा पूजा के कुछ दिन बाद ही होती है। देखिए मैं अपने फेमस आलपोना का डिज़ाइन बना रही हूँ घर के बाहर ही। पिछले साल का डिज़ाइन भी आप लोग को याद होगा, मैंने इसका शॉर्ट वीडियो बनाया था। और आज ना मेरी एक फ्रेंड मुझे आलता पहना कर गई है, उसका भी लुक आपने देख लिया होगा। और ये जो गोल वाला डिज़ाइन है ना, ये पापा ने बनाया, कैन यू इमेजिन, उन्होंने फ़ोन देख के मतलब वीडियो देख के बनाया है। एंड ये छोटा सा गिफ्ट जो कि मेरे मम्मा पापा की तरफ से एज अ धनतेरस गिफ्ट मुझे था, तो मैंने इसको सोचा क्यों ना इसको भी माँ के पास रख दूँ ताकि इसका भी शोधन हो जाए, शोधन मतलब इसके शुद्धिकरण हो जाए। और इसको मैंने माँ के पास ही रख दिया। उसके बाद ही मतलब पूजा करने के बाद ही मैं इसको पहनूंगी। पंडित जी भी आ गए हैं यहाँ, पूजा भी हमारी ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट संपन्न हो चुकी है।
ओम स्वस्ति ओम स्वस्ति ओम स्वस्ति ओम सोमं रतं वरुण मग्न वामहे आदित्य नवग्रहण यदखण्ड सिन्धादि दश दिक्पाल भयन यदखण्ड ओम ब्राह्मण मंगल मंगल आश्रय सर्वत्र साधित राम गौरी नारायण।
वेल फ्रेंड्स, ये था मेरे घर के पूजा का एंड कोलकाता के दुर्गा पूजा के मोमेंट्स जो कि मैं आपके साथ शेयर करना चाहती थी। बहुत ही जल्द फिर मिलते हैं एक और नए ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए bye, take care and thanks for watching.